नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज़ादी के अमृत महोत्सव, बोकारो में चार किलोमीटर लंबा तिरंगा लेकर निकाली तिरंगा यात्रा, दस हजार लोग हुए शामिल। आज़ादी के अमृत महोत्सव को लेकर लोग अपने तरीके से तिरंगा के सम्मान में कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव और हर घर तिरंगा कार्यक्रम को लेकर बोकारो के चास में भी जोहार वेलफेयर सोसाइटी की ओर से चार किलोमीटर लंबे तिरंगे को लेकर तिरंगा यात्रा लगभग आठ किलोमीटर तक निकाली गई। यह तिरंगा यात्रा चास के जोधाडीह मोड़ से निकाली गई, जो विभिन्न चौक चौराहों से गुजरते हुए सेक्टर चार के गांधी प्रतिमा के पास खत्म हुई। इस दौरान स्कूली छात्र छात्राएं और आम लोग इस तिरंगा यात्रा में शामिल हुए। बता दें, तिरंगा यात्रा के दौरान बारिश होने के बावजूद लोग पूरे उत्साह के साथ तिरंगा को पकड़कर अपने अपने तरीके से सहयोग कर रहे थे। यात्रा में बज रहे देशभक्ति के गाने पर महिला और पुरुष सभी लोग झूमते नजर आए। इस दौरान महिलाएं इस भव्य तिरंगा यात्रा को अपने कैमरे में कैद करने के सेल्फी लेती नजर आई। इस यात्रा में लगभग दस हजार से अधिक लोग शामिल होने का दावा किया है। Jharkhand के Ranchi समेत अन्य जिलों में रविवार की सुबह से फिर बारिश शुरू हो गई है। बता दें, शनिवार को लगातार चार दिनों से हो रही बारिश कुछ थमी थी। हालांकि राजधानी Ranchi में कहीं-कहीं छिटपुट बारिश हुई थी। मौसम विभाग ने 15 अगस्त को राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। वहीं आगामी 19 अगस्त तक लोगों को बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम केंद्र का पूर्वानुमान है कि राजधानी सहित कोल्हान और पलामू प्रमंडल में कहीं-कहीं भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं 15 अगस्त को कहीं-कहीं हल्की बारिश की संभावना है। 19 अगस्त तक मौसम ऐसा ही रहने की उम्मीद है। सूखाग्रस्त घोषित होगा Jharkhand, 18 अगस्त को बैठक। राज्य में सुखाड़ की स्थिति का जायजा लेने के लिए हर जिले में टीम काम कर रही है। कृषि मंत्री बादल के मुताबिक टीम रविवार से अपनी रिपोर्ट सौंपने लगेगी। इस रिपोर्ट के आधार पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह 18 अगस्त को सभी उपायुक्तों के साथ बैठक कर सुखाड़ की स्थिति की रिपोर्ट लेंगे। रिपोर्ट के आधार पर केंद्र सरकार से राज्य के प्रभावी प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित करने का प्रावधान भेजा जाएगा। हालांकि मुख्य सचिव की बैठक के बाद आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री बन्ना गुप्ता समीक्षा करेंगे। तीसरे चरण में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कृषि मंत्री की मौजूदगी में बारिश, रोपनी, मिट्टी में नमी से संबंधित रिपोर्ट की समीक्षा करेंगे। वस्तु स्थिति पर विमर्श के बाद केंद्र सरकार से प्रभावित प्रखंडों को सुखाड़ घोषित कर किसानों को मुआवजा देने की मांग राज्य सरकार की ओर से की जाएगी।
तिरंगा यात्रा में शामिल हुए राज्यपाल, कहा देश से ही हमारी पहचान। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस हर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत रविवार को राजभवन के मुख्य द्वार पर Ranchi विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित तिरंगा यात्रा में शामिल हुए। इस दौरान हर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने के लिए प्रेरित किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि हमारा देश हमारे लिए सबसे बढ़कर है, हमारे देश से ही हमारी पहचान है। रमेश बैस ने Ranchi यूनिवर्सिटी द्वारा आयोजित हर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत आयोजित इस तिरंगा यात्रा की सराहना करते हुए कहा कि इससे Ranchi और आसपास के अधिक से अधिक लोग जुड़कर सहभागी बनेंगे और यह तिरंगा यात्रा लोगों में देशभक्ति का पूर्ण संचार करेगा। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल को लेकर Jharkhand महिला हॉकी टीम का चयन ट्रायल। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल के लिए हॉकी Jharkhand महिला टीम के लिए चयन ट्रायल का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय खेल में भाग लेने के लिए हॉकी Jharkhand की महिला हॉकी टीम के चयन के लिए रविवार को एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम बरियातू Ranchi में खुला चयन ट्रायल कराया गया। इसमें हॉकी Jharkhand के कई जिलों समेत रेलवे एकलव्य के कुल संतावन खिलाड़ियों ने भाग लिया। स्वतंत्रता दिवस पर Jharkhand पुलिस को चौदह वीरता पदक, एक राष्ट्रपति पदक। Jharkhand के लिए यह खुशी का क्षण है, विशेषकर पुलिस विभाग के लिए। भारत सरकार ने Jharkhand के 26 पुलिस अफसरों और कर्मचारियों को विभिन्न सेवाओं के लिए मेडल प्रदान किया है। भारतीय स्वतंत्रता दिवस पर इसकी विधिवत घोषणा कर दी गई है। मेडल प्राप्त करने वालों में छह पुलिस जवान ऐसे भी हैं जो शहीद हो चुके हैं। इनको मरणोपरांत मेडल प्रदान किया गया है। यह छह जवान नक्सली हमले में शहीद हो गए थे। इस सम्मान के जरिए भारत सरकार ने इनकी शहादत को याद किया है। जानकारी के अनुसार Jharkhand के चौदह पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को पुलिस वीरता पदक मिला है। इसके साथ ही एक पुलिस अफसर को विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक दिया गया है। वहीं ग्यारह पुलिस जवानों को सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक मिला है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पदक पाने वाले सभी 26 पुलिस पदाधिकारी और पुलिस कर्मचारियों की सूची जारी कर दी है। देश में स्वास्थ्य, शिक्षा, अर्थव्यवस्था व अन्य क्षेत्रों में दिखाई दे रहे अच्छे बदलाव। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि पूर्व संध्या पर देश विदेश में रहने वाले सभी भारतीयों को मैं हार्दिक बधाई देती हूँ। चौदह अगस्त के दिन को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इस स्मृति दिवस को मनाने का उद्देश्य सामाजिक सद्भाव, मानव सशक्तिकरण और एकता को बढ़ावा देना है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन हमने औपनिवेशिक शासन की बेड़ियों को काट दिया था। उस शुभ दिवस की वर्षगांठ मनाते हुए हम लोग सभी स्वाधीनता सेनानियों को सादर नमन करते हैं।
Ranchi के मोरहाबादी मैदान में दही हांडी प्रतियोगिता, सीएम हेमंत सोरेन करेंगे शिरकत। श्री कृष्ण जन्माष्टमी समिति Ranchi की ओर से 17 अगस्त को मोराबादी में श्री कृष्ण जन्मोत्सव और 18 को दही हांडी प्रतियोगिता होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आमंत्रित किया गया है। उन्होंने 18 को दही हांडी प्रतियोगिता में आने पर सहमति जताई है। इस दौरान समिति के अध्यक्ष राजीव रंजन प्रसाद ने उन्हें समिति का प्रतीक चिन्ह व अंगवस्त्र भेंट किया। विशिष्ट अतिथि के रूप में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय, विधायक कुमार जयमंगल सिंह और मौजूद रहेंगे। तिरंगा के जरिए बीजेपी नहीं कर रही कोई राजनीति, बाबूलाल मरांडी। धनबाद से बाघमारा के बीच भाजपा ने करीब 45 किलोमीटर तक मोटरसाइकिल तिरंगा यात्रा निकाली। इस तिरंगा यात्रा में जिले भर से हजारों लोग शामिल हुए। यात्रा के समापन स्थल धनबाद का इंडोर स्टेडियम में सभा हुई। इसमें बतौर मुख्य अतिथि पूर्व मुख्यमंत्री भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी व विशिष्ट अतिथि के रूप में धनबाद सांसद पीएन सिंह शामिल हुए। मंच पर विधायक ढोलू महतो और उनकी पत्नी सावित्री देवी समेत भाजपा के कई छोटे बड़े नेता मौजूद रहे। बता दें, उन्होंने कहा कि तिरंगा के जरिए भाजपा कोई राजनीतिक नहीं कर रही है, बल्कि कांग्रेस नेताओं पर भारत विभाजन का आरोप है। 14 अगस्त को उन लोगों के हस्ताक्षर से ही भारत का विभाजन हुआ था। अग्निपथ देश की सुरक्षा से खिलवाड़, 20 सितंबर को रैली। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी पोलित ब्यूरो ने कहा है कि केंद्र की नरेंद्र मोदी नेतृत्व वाली भाजपा सरकार देश की सुरक्षा से खिलवाड़ कर रही है। अग्निपथ योजना देश के लिए घातक साबित होगी। यह योजना युवाओं और देश के भविष्य के लिए किसी स्तर पर ठीक नहीं है। उन्होंने कहा है कि भारतीय सेना का निजीकरण आगे चलकर घातक साबित होगा। मोदी सरकार को इसे तुरंत वापस लेना चाहिए, इसे ठंडे बस्ते में डाल देना चाहिए। इसकी जगह भारतीय सेना में पूर्णकालिक बहाली करने की पहल करनी चाहिए। गुमला पुलिस ने लगाई हथियार प्रदर्शनी, बच्चों ने सेना में जाने का लिया संकल्प। देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को लेकर गुमला पुलिस ने स्कूली बच्चों के लिए हथियार की प्रदर्शनी लगाई। हथियार की प्रदर्शनी देखकर बच्चे काफ़ी रोमांचित हुए। हथियार कैसे चलाते हैं यह जानने की जिज्ञासा बच्चों में देखी गई। हथियार प्रदर्शनी का उद्घाटन एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब व डीडीसी Hemant सती ने किया। पुलिस लाइन चंदाली के भवन में हथियार की प्रदर्शनी लगाई गई।
15 अगस्त को 110 कैदी होंगे रिहा, Jharkhand सरकार ने माफ की सजा। आज़ादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रमों के क्रम में पहले चरण 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बंदियों की शेष सजा अवधि को माफ करते हुए उन्हें रिहा किया जाएगा। गृह विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। Jharkhand की विभिन्न जेलों में सजा काट रहे 110 बंदियों को 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर रिहा किया जाएगा। Jharkhand सरकार ने इन सभी दोष सिद्ध बंदियों की सजा माफ कर दी है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रमों के क्रम में पहले चरण 15 अगस्त के अवसर पर बंदियों के जेल में अच्छे आचरण को देखते हुए उनकी शेष सजा अवधि माफ करते हुए रिहा करने का निर्णय लिया गया है। नक्सल प्रभावित इलाकों में विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश। स्वतंत्रता दिवस पर ग्रामीण क्षेत्रों में विशेष सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने रविवार को समाहरणालय में क्राइम मीटिंग में ये निर्देश दिए। डीएसपी व थानेदारों को नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में गश्त लगाने को कहा गया। शराब जुआ के अड्डों पर छापेमारी करने को भी कहा गया। साथ ही थानेदारों को प्रतिष्ठानों व घरों में तिरंगा लगवाने की भी जिम्मेदारी सौंपी गई। समीक्षा में उन्होंने लंबित कांडों का शीघ्र निष्पादन के साथ एक साल से जेल से छूटे अपराधियों का सत्यापन करने को भी कहा। Jharkhand एसटीएफ के जवान नक्सली के घोड़े पर लेंगे ट्रेनिंग। Jharkhand जगुआर के जवान एक करोड़ के इनामी नक्सली अरविंद जी अब मृत हैं के घोड़े पर घुड़सवारी का प्रशिक्षण लेंगे। कभी इस घोड़े पर नक्सलियों के गढ़ बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में अरविंद जी घुमा करता था। इसके अलावा एसटीएफ के जवान अन्य दो घोड़ों का भी उपयोग प्रशिक्षण के लिए करेंगे। बता दें, एसटीएफ अधिकारियों के अनुसार वर्ष 2017 में अरविंद जी दस्ता का साथ बूढ़ा पहाड़ में पुलिस की मुठभेड़ हुई थी। इसके बाद नक्सली अरविंद जी के घोड़े सहित अन्य दो घोड़ों को नक्सली छोड़कर भाग निकले थे। उसके बाद घोड़ों को पालने के लिए गारू थाना में रखा गया था। इसी बीच वर्ष 2018 में अरविंद जी की बीमारी से मौत होने की सूचना मिली। 15 अगस्त को लेकर होटल लॉज में चेकिंग। 15 अगस्त को लेकर सुरक्षा के दृष्टिकोण से एसएसपी के निर्देश पर राजधानी के विभिन्न थाना क्षेत्र के होटल और लॉज में पुलिस ने चेकिंग की। पुलिस ने होटल के कैमरों की तलाशी भी ली। कमरे में ठहरने वाले लोगों के बारे में जानकारी एकत्र कर उनकी जांच की। जांच के दौरान ऐसे लोगों से विशेष पूछताछ की गई जो बाहर से आकर ठहरे हुए थे। हालांकि पुलिस को किसी भी होटल के कमरे से कोई संदिग्ध या आपत्तिजनक वस्तु बरामद होने की आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है।
पीएम मोदी ने लवली चौबे से की बात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand की लॉन बॉल खिलाड़ी लवली चौबे से पूछा कि इस सफलता को आप कैसे सेलिब्रेट करेंगी। इसके जवाब में लवली ने कहा, सर, लॉन बॉल कुछ दिन पहले तक एक गुमनाम खेल था, अब पूरी दुनिया इस खेल के बारे में जानने लगी है। आप भी इस खेल को अच्छी तरह से जानने लगे हैं। हमारे लिए इससे बड़ा सेलिब्रेशन और क्या हो सकता है कि प्रधानमंत्री भी अब इस खेल के बारे में जानने लगे हैं। कांग्रेस की गौरव यात्रा संपन्न, मंत्री रामेश्वर उरांव ने मोदी सरकार पर साधा निशाना। लोहरदगा जिला कांग्रेस कमेटी के तत्वावधान में आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर पिछले 9 अगस्त से 14 अगस्त तक चलाई जा रही गौरव यात्रा का रविवार को समापन हो गया। बता दें, पद यात्रा का प्रारंभ कुड्डू प्रखंड के ग्राम पंडरा से शुरू किया गया, जो Ranchi कुड्डू मुख्य पथ होते हुए कुड्डू बस स्टैंड स्थित वीर बुद्धू भगत की प्रतिमा के समक्ष श्रद्धांजलि के बाद संपन्न हो गई। स्थानीय विधायक सह मंत्री रामेश्वर उरांव ने कुड्डू बस स्टैंड स्थित वीर बुद्धू भगत की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की गलत नीतियों के कारण देश पिछड़ता जा रहा है, अर्थव्यवस्था पूरी तरह चौपट हो चुकी है। गिरिडीह में चाकू से वार कर युवक की हत्या, सड़क जाम। Jharkhand के गिरिडीह जिले के पचम्बा थाना क्षेत्र में अपराधियों ने चाकू से वार कर एक शख्स की हत्या कर दी। मृतक का नाम जावेद बताया जा रहा है। हत्या के विरोध में आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दिया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और लोगों को शांत कराया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बताया जा रहा है कि तीन अपराधियों ने इस वारदात को अंजाम दिया है। इसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। गढ़वा के श्री बंसीधर में सात दिवसीय श्री कृष्ण जन्मोत्सव। श्री कृष्ण जन्मोत्सव का आयोजन हम सभी के वृंदावन में होने का एहसास करा रहा है। ये बातें एसडीपीओ प्रमोद कुमार केसरी ने शनिवार की रात श्री बंसीधर नगर में आयोजित सात दिवसीय श्री कृष्ण जन्मोत्सव के मौके पर रासलीला का दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया। एसडीपीओ ने इससे पूर्व वैदिक मंत्रोच्चारण के बीच श्री राधा कृष्ण जी की पूजा अर्चना की, तत्पश्चात रासलीला का उद्घाटन किया। उन्होंने श्री राधा कृष्ण जी की झांकी की आरती उतारी। इस मौके पर उन्होंने कहा कि श्री बंसीधर नगरी में सात दिवसीय श्री कृष्ण जन्मोत्सव का आयोजन हम सभी के वृंदावन में होने का एहसास करा रहा है। उन्होंने कहा कि निरंतर इस तरह के धार्मिक आयोजन से श्री बंसीधर मंदिर की ख्याति देश दुनिया में होगी।
Jharkhand शिक्षा परियोजना कर्मियों के मानदेय पर फैसला नहीं, 16 अगस्त को बैठक। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य कार्यकारिणी समिति की 16 अगस्त को होने वाली बैठक में मानदेय वृद्धि का प्रस्ताव नहीं होने पर प्रबंधन संरचना के तहत कार्यरत परियोजना कर्मियों में रोष है। कहा जा रहा है कि तीन वर्षों के परफॉर्मेंस अप्रेजल होने तथा मानदेय वृद्धि पर वित्त विभाग की स्वीकृति मिलने के बाद भी प्रस्ताव एजेंडा में शामिल नहीं किया गया है। चतरा में पिता को मृत पुत्र का मुंह दिखाने को तड़पती रही महिला। Jharkhand के चतरा स्थानीय मंडल कारा के समीप रविवार को मानवता तड़पती रही और अधिकारी नियम व कानून का हवाला देकर एक विवश महिला को फटकार लगाते रहे। बता दें, विवश महिला की गोद में नवजात का शव पड़ा हुआ था। उसकी आंखों से जार कतार आंसू चल रहे थे। अंतिम संस्कार से पूर्व मृत नवजात के चेहरा उसके पिता को दिखाने के लिए मंडल कारा लेकर आई थी। आठ बजे पूर्वाह्न से लेकर दो बजे अपराह्न तक महिला और उसका पुत्र दोनों कारा अधिकारियों व कर्मियों से फरियाद लगाते रहे, लेकिन हर बार उन्हें सिर्फ और सिर्फ फटकार मिली। विवश होकर दोनों नवजात का शव लेकर वापस लौट गए। कारा के अधिकारी नियम का हवाला देकर अपना पल्ला झाड़ते रहे। Jharkhand के आईएएस मनीष रंजन को गोल्ड मेडल। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी मसूरी में आयोजित सोलहवें मिड करियर ट्रेनिंग के फेज फोर में Jharkhand कैडर के आईएएस अधिकारी डॉक्टर मनीष रंजन को डायरेक्टर गोल्ड मेडल सहित प्रशिक्षणार्थियों में पहला स्थान प्राप्त हुआ है। इसमें पूरे देश से चौरानवे आईएएस अधिकारियों ने भाग लिया। एक माह से जेपीएससी अध्यक्ष पद खाली। Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का पद एक माह से अधिक समय से रिक्त है। इस कारण जहां विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाएं आयोजित नहीं हो पा रही, वहीं कुछ अन्य परीक्षाओं का परिणाम भी जारी नहीं हो पा रहा। इससे अभ्यर्थी परेशान हैं। सबसे अधिक परेशान सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा के अभ्यर्थी हैं। बता दें, लंबे समय तक कोर्ट में लड़ाई लड़ने के बाद परिणाम जारी होने का समय आया तो उनका परिणाम सिर्फ इसलिए जारी नहीं हो पा रहा क्योंकि आयोग में अध्यक्ष का पद रिक्त है। अभ्यर्थी आयोग से लेकर कार्मिक विभाग का चक्कर लगा रहे हैं। अनुबंध प्राध्यापकों का धरना जारी। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ का अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन अठारहवें दिन रविवार को भी राजभवन के समीप जारी रहा। विभिन्न विश्वविद्यालयों व अंगीभूत कॉलेजों में कार्यरत अनुबंध प्राध्यापकों ने अपनी मांगों को लेकर आवाज़ बुलंद की।
अनुबंध सहायक प्राध्यापक यूजीसी ग्रेड पे के अनुसार निश्चित मासिक वेतन निर्धारण और परिनियम का निर्माण कर सेवा नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। साथ ही एसकेएमयू व कोल्हान विश्वविद्यालय से बारह हटाए गए अनुबंध प्राध्यापकों को सेवा में अविलंब वापस लाने की मांग की जा रही है। पूर्वी सिंहभूम के 40 प्रत्याशी आयोग घोषित हो सकते हैं। हाल में संपन्न हुए पंचायत चुनाव में पूर्वी सिंहभूम के 40 प्रत्याशी ने चुनाव खर्च का फाइनल हिसाब नहीं दिया। निर्वाची पदाधिकारियों ने इसके लिए प्रत्याशियों को कई बार आगाह किया, परंतु प्रत्याशियों ने इसकी बात को अधिक महत्व नहीं दिया। यही वजह है कि अब जिन प्रत्याशियों ने फाइनल हिसाब जमा किया है, उनके खर्च का ब्यौरा राज्य निर्वाचन आयोग को भेजा जाएगा। जिन प्रत्याशियों ने हिसाब जमा नहीं किया है, उन्हें राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव लड़ने के आयोग घोषित कर सकता है। बता दें, पूर्वी सिंहभूम में कुल सत्ताईस सीटों के लिए चार चरण में संपन्न चुनाव में कुल 208 लोग चुनाव लड़ने के योग्य घोषित थे। इनमें से एक सौ अड़सठ ने ही चुनाव खर्च का हिसाब दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.